टीवी रख के पास पागल हुई सास आज कल वर्मा जी की पत्नी देव की जी केबल पर रियालिटी शोज देख देख कर बहुत कुछ सीख रही है जैसे आज तो वो सुबह सुबह बे सुरे आलाप ले रही है सारे गामाधा माजी सारे गामा पाधा नीसा होता है अरे वो तो सब गाते हैं यह मेरा इस्टाइल है आवाज तो कम कर लीजे माजी परदे पढ़ जाएंगे कान के यह कहो कि परदों में आग लग जाएगी देखना मेरी आवाज सुनके जज आग लगा देगी आग लगा देगी तू तो आग लगा देगी ऐसा बोलेंगे सरीता वहाँ से परेशान होकर चली जाती है और सास रियाज जारी रखती है सारे गाओं सारे नाचो तभी बाबुजी दुकान से लोटते है अरे देखकी क्यों तान से बनी हुई है तान से खून निकालोगी क्या अरे क्या हुआ रियाज तो करने दो मुझे इसको रियाज बोलते है ऐसा लग रहा है जैसे घोड़े ही नहीं आ रहा है गोड़े पे बैड़के ही बंबई जाओंगी मैं तो जब जजज साहब कहेंगे की देवकी तुम मुंबई आ रही हो जजज साहब वो अदालत वाले अरे नहीं नहीं बड़े लोग है आप नहीं जानते हैं ओ मैं तो छुड़ चली अपना ये देश बंबई यह मुझे प्यारा लगी गाना गाती हुई देवकी चली जाती है और बाबुजी अपनी सर फिरी पत्नी के इस संगीत प्रेम की चर्चा करने बहु के पास चले जाते हैं अरे सरीता बेटा सुनो तो ये तेरी सास को क्या हुआ है बेटा सुबह तो अच्छा भला छोड़ कर गया था इसे सिंगर बनेगी अब वो सिंगिंग रियालिटी शो में जाने की सुबह से तैयारिया चल रही है इनकी हाँ अब तो कोयल के सुर मेंढ़क छेड़ेगा ये भगवान सद बुद्धी दो इसे इदर बाबुजी भगवान को कहते हैं और उदर राधारानी प्रकट हो जाती है देवकी की महले की सबसे पक्की दोस्त क्यों अरी देवकी काहे इतना गला फाड रही है कोई चीखने चिलनाने का कमपिटिशन है क्या अरे ये देख नया सिंगिंग शो ना भी गाउंगी हिंदुस्तान के दिलों की धड़कन बनूंगी अरे इतना बे सुरा गाके दिलों की धड़कन नहीं दिलों का अटैक बन जाएगी इससे तो अच्छा है कि नाची ले वैसे भी दिन बर महले में नाच्टी तो रहती है तू कभी इसके घर कभी उसके घर देवकी को समझ में आजाता है कि उसका गाना किसी को पसंद नहीं आ रहा अगले दिन सरीता देखती है कि सास पैरों में गुंगरू बांद के नाच रही है अरे माजी क्या मंजुली का बनी हुई है आजा अरे नाचने दे बहु जब तक है जान जाने जहां मैं नाचूंगी अरे माजी अभी जान निकल जाएगी इतनी जोर से नाचेंगी तो अरे अरे क्या कर रही हो अरे दिख नहीं रहा डांस कर रही हूँ अरे जैसी तुमारी हरकत है तुमको तो नागिन डांस करना चाहिए वो भी करूँगी भांगणा भी करूँगी देखना जैस मुझे देखके स्टेंडिंग ओवेशन देंगे हाँ स्टेंडिंग ओवेशन तो देंगे ही ताकि खड़े होकर वहाँ से भाग सके तुम्हारा डांस देखकर अरे कुछ डंग की चीज़ करो ये रोज क्या नया शुरू कर देती हो सास को लगता है कि उसका डांस का सीन भी बिगड़ गया अब वो टीवी देखके कोई और कलाकारी ढूनने लगती है तभी उसे टीवी पर खतरों के खतरनाग खिलाडी शो दिखता है जिसमें लोग अलग-अलग स्टंट करते है बस देव की को नया काम मिल जाता है अगले दिन सुबर देव की डंबल लेकर कस्वत करने लगती है मा जी ये क्या कर रहे हैं आप आरे खाली जैसे बन कर खलबली मचा दूंगी कल मैंने खतरों के खतनाग खिलाडी देखा और सोच लिया कि मुझे वही जाना है हाँ बस तभी वहाँ बाबुजी भी आ जाते है अरे इतना भारी डंबल अरे गिर मत जाना कहीं लेकर अरे चुप करो तुमसे कुछ नहीं होता इसका मतलब ऐसा नहीं कि मुझे से भी कुछ नहीं होगा मैं तो खतरों के खतनाग खिलाडी में जाने वाली हूँ हाँ मैं तो इस शो में तभी गया था जब तुमसे शादी हुई थी तुमसे शादी करना भी खतरों के खतनाग खिलाडी में जाने से कम थोड़ी न अब चुब भी रही है अरे बहु वो भारी वाला डंबल उठा कर ला तो अरे नाना मा जी आप संभालने ही पाओगी अरे मैंने टीवी में देखा था एक आदमी कार उठा लेता है इतना तो मैं उठाई सकती हूँ न बहु खबराते हुए अठी की तरफ गिर जाती है डंबल जाकर टीवी में लगता है और टीवी फूट जाती है मा जी भूजिये मा जी बाबुजी बहुत तेज हस्ते लगते है बाबा बाबा टीवी और बीवी दो टेंचन थे मेरे आज एक कम होई गया बहु भी सास को उठाते उठाते इस बाद पर ताली बजा कर हसने लगती है और बेवकी फिर सगर जाती है और इस बाब बेवकी भी अपनी बेवकुफी पर हसी रोक नहीं पाती